हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज मैं आपको कुछ करेंट अफियर और समान ग्यान की जानकारी देते हैं, ये सेट आपको बहुती बारिक प्रस्ते अवगत कराएगा और आपको याद कराने की कोशिस करेगा, अता आप इस सेट को ध्यान पुर्वक सुने और याद रखें, तथ एक अध्यापक के रूप में आप प्रात्मिक्ता देंगे, आंसर इज बैज्यानिक द्रिष्टी कोन एवं विचार को आपको अध्यापन करते समय यदि कोई छात्र आपकी तुर्टियों की और संकेत करती है, तो आप क्या करेंगे? आंसर इज स्विकार कर लेंगी आपको मालूम हुआ है कि आपके प्रधानाचार संस्ता में कुछ गलत कार कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? आंसर इज उन्हें समझाने का प्रियास करेंगे फ्रॉड सिक्षा किन ब्यक्तियों के अधिकार में होनी चाहिए? आंसर इज गैर सरकारी समित्यों के हाथ में यदि कोई अविवावग आपसे मिलने कभी नहीं आता है, तो आप क्या करेंगे? आंसर इज अविवावग को लिखेंगे सिक्षकों के बीच संगहर्ज का सबसी दुसीत परिनाम होता है आंसर इज छात्रों का वहवार विगर जाना चात्रों में अनुसासन बनाए रखने के लिए एक सिक्षक की कौन सी भूमे का सराहनिया है? आंसर इज शिक्षक की कच्छा प्रवंद की चमता किस विद्वान ने यह कहा था कि सीशु का मस्तिक कोडी स्लेट होता है? आंसर इज प्लोटो किस विद्वान ने सीखने के पांच चरन बताए थे? आंसर इज हवर्ट आंसर इज छात्रों में स्रम का महत भावना का क्या आर्थ है? आंसर इज यह सभी उतलब सारीरिक स्रम करने से मान समान नहीं घड़ता एवं सभी काम समान रूप से इज़्जत वाले हैं एवं कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है यह सभी छात्रों को स्रम का महत की भावना का अर्थ है सिक्षन के लिए ज्यान, प्रसिक्षन, अनुभव तथा अनुशंधान के अलावा और किस बात की आवसकता पड़ती है? आंसर इज उप्रोक्त दोनों मतलब अभीरूची की एवं सकारात्मक अभीवरिती की सिक्षन अभीरूची का एक महत्पुर पालू यह भी है? आंसर इज सिक्षन को छात्र उनमुख पनाने की छमता यह सिक्षक में न्याय और निक्सपक्चता का गुन ना हो तो इसका क्या परिनाम होता है? आंसर इज इससे सिक्षक विश्वास खो देते हैं और उसे सम्मान भी नहीं मिलता नेक्स्षन इज भारत में प्रोट सिक्षक कारिकरम की असफलता का कारण है? आंसर इज यह सभी मतलब अनुदेशकों एवं अन्य कारिकरताओं की लापड़वाही एवं प्रोटों के लिए किसी अतिरिक्त अभी प्रेधना की विवस्था ना होना एवं उचित निगरानी का अभाव नेक्स्ट कोश्यन इज इस्कूलों में नैतिक सिक्षा दिये जाने की संबंद में आप क्या विचार है? आंसर इज इस्कूल में नैतिक सिक्षा अवस्य दी जानी चाहिए नेक्स्ट कोश्यन इज एक सिक्षक का नीजी जीवन कैसा होना चाहिए? आंसर इज पद की गरिमा के अनुरूप होना चाहिए नेक्स्ट कोश्यन इज स्वतंत्र भारत में सिक्षा के माध्यम की समश्या हलना होने पर परमुक कारण क्या है? आंसरीज भारत का एक बहु भाशी देश होना सिक्षा का माध्यम ऐसी भासाओं को बनाना चाहिए आंसरीज जिस पर जन साधारन का अधिपत्ति हो जीवन में सपलता प्राप्त करने के लिए अवश्यक है आंसरीज प्रतिकूल परिस्थित्यों में भी अपने आपको ढ़ाल लेना और परिश्रम से ना भागना किर्प्या करके मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससी की कोई भी न्यू वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए थैंक्स पर वाचिंग